हेलो बच्चों तो आज हम लोग कक्षा नौ के गृह परीक्षा के विज्ञान के पेपर का Solution देखेंगे। आज भी हम कक्षा नौ के 20 ऑप्शनल प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आपका ये जो पेपर है, ये किसी विद्यालय से मिला हमको, है ना? तो इसका Solution देखते हैं और इसमें कैसे तरह के प्रश्न हैं उसका आंसर देखेंगे। ठीक है बच्चों तो देखिए पहला प्रश्न क्या लिखा है, दूरी कौन सी राशि है? ठीक है तो कैसी राशि है दूरी, आइए हम बात करें। तो देखो राशियों की हम बात करें तो जो राशियाँ होती हैं बच्चों, ये कुल पांच तरह की राशियाँ होती हैं जो आप आगे चल के आगे कक्षाओं में पढ़ोगे, है ना। कौन कौन सा है? सबसे पहला जो है मूल राशि, दूसरा है पूरक राशि, फिर उसके बाद हम लोग कहते हैं व्युत्पन्न राशि, व्युत्पन्न राशि, फिर उसके बाद होता है अदिश राशि और उसके बाद होता है सदिश राशि। ठीक है बच्चों, तो ये पूरी पांच तरह की टोटल राशियां हैं। इन पांच राशियों में हमें कक्षा नौ में ये दो राशियों के ऊपर फोकस किया गया जिसका नाम है अदिश राशि और सदिश राशि। ठीक है, तो अदिश राशि और सदिश राशि के ऊपर हमें बात किया गया है, अदिश और सदिश। ठीक है बच्चों, तो अदिश राशि उसे हम कहेंगे जिसे व्यक्त करने के लिए हमें सिर्फ संख्या, है ना, यानी मान की ज़रूरत हो, संख्या या मान की ज़रूरत हो, तो हम संख्या मान न कह के इसके लिए एक वर्ड यूज करते हैं, परिमाण, है ना। तो जिस राशि को बताने के लिए हमें सिर्फ परिमाण की आवश्यकता हो उसे हम अदिश राशि कहेंगे। और सदिश, दिश माने दिशा होगा यहाँ पर, और दिशा के साथ यानी परिमाण के साथ साथ यदि उसमें दिशा की भी आवश्यकता हो तो ऐसी राशियों को हम सदिश राशि कहेंगे। ठीक है, तो नाइन्थ के लिए अच्छा सा एग्जाम्पल है कि जिसमें व आ जाए, व या पूरा व आ जाए या ओकरे उसके पहले कोई एक आध ठो आधा त आ जाए, आधा कुछ भी आ जाए, लेकिन वह आ जाए, शुरुआत के आधे अक्षर, एक अक्षर या डेढ़ अक्षर में यदि वह आ जाता है वह, तो वो सभी सदिश राशि के श्रेणी में आती हैं। अगर आप ऐसे याद रखेंगे तो आपको ज़्यादातर आपका नाइन्थ बीत जाएगा ऐसे में। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर होगा बेटा, दूरी कौन सी राशि है, तो द जो है ये व की तरह नहीं है या वह नहीं है, आधा पीछे नहीं है, तो यहाँ पे आप अदिश राशि लगाओगे। त्वरण का मात्रक होता है, तो त्वरण जो होता है बच्चों, त्वरण बराबर होता है वेग परिवर्तन, सूत्र है वेग परिवर्तन बटा समय। ठीक है, तो वेग परिवर्तन का तो कोई मात्रक होगा नहीं, वेग का मात्रक होता है बच्चों मीटर पर सेकंड और समय का मात्रक होता है सेकंड। ये सेकंड फिर नीचे चला आएगा तो त्वरण का जो एक्चुअल मात्रक होगा, त्वरण का जो मात्रक एक्चुअल हो जाएगा वो मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पर ये अदिश राशि। ठीक है, यहाँ पर लिखा है कोई चर, कोई अचर बल, अचर का मतलब होता है न बदलने वाला, है ना, कांस्टेंट, कांस्टेंट नॉन वेरिएबल, ऐसा कुछ है ना। तो कोई अचर बल इतना किलोग्राम यानी पॉइंट सिक्स पॉइंट सिक्स के जी दिया है यम का मान, और zero point zero eight metre per second, तो zero point zero eight metre per second square, ठीक है। तो बच्चों ये यम का मान दिया है और ये यम ए का मान दिया है, यम और ए हमें यम ए दिया है और हमसे पूछ रहा है तो बल का परिमाण बताओ। तो सूत्र लगाएंगे बच्चों, यफ बराबर यम इंटू ए गुणा करेंगे, जब गुणा करेंगे तो आपका आंसर जो आएगा वो दशमलव जीरो चार आठ आएगा, है ना। आप इसे हल करके लिख सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पर इसका मात्रक था ये, यहाँ पे जो इसका आंसर था ये, और यहाँ पर ये जो है अदिश राशि है। निम्न में कौन सा संवेग का सही सूत्र है? तो संवेग का सूत्र होता है P बराबर m into we, यानी किसी वस्तु का संवेग उसके द्रव्यमान और उसके वेग के गुणनफल के बराबर होता है। इसके मात्रक की हम बात कर लें तो संवेग में द्रव्यमान का मात्रक होता है किलोग्राम और वेग का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड। तो इस तरह से संवेग का मात्रक हो जाएगा किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड, ठीक है बच्चों। तो आइए यहाँ पे आंसर ये वाला सही होगा, यहाँ पर ये वाला सही था, यहाँ पर ये वाला सही था और यहाँ पर आदि सही था। जी का अर्थ है, आइए प्रश्न को पूरा देख लें यहाँ पे। तो ये देखिए पांचवा प्रश्न जो लिखा है, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। तो प्रश्न में लिखा है बच्चों, जी का अर्थ है, जी माने होता है गुरुत्वीय त्वरण, और गुरुत्वीय त्वरण क्या होता है, ये पृथ्वी है, है ना, ये पृथ्वी है, और इस पृथ्वी पर अगर कोई वस्तु ऊपर से नीचे गिर रही है तो गिरती हुई वस्तु में जो वेग परिवर्तन होगा, है ना, जो वेग परिवर्तन होगा उसमें हम समय से भाग दे देंगे, यानी वेग परिवर्तन की जो दर होगा उसी को हम क्या कहेंगे, त्वरण कहेंगे। ये जी का होता है, स्मॉल जी का मतलब है। तो यहाँ पर ऑप्शन में ये पृथ्वी का आकर्षण नहीं हो सकता, यहाँ पे गुरुत्व नहीं हो सकता, ये गुरुत्वाकर्षण नहीं हो सकता। तो स्वतंत्र रूप से गिरती हुई वस्तु में जो त्वरण होगा वही गुरुत्वीय त्वरण होगा, स्मॉल जी से दिखाएंगे इसे, ठीक है। तो अगला प्रश्न देखें, आइए, ये हमारा पांच प्रश्न था, प्रश्न नंबर छः में देखेंगे तो बच्चों ये अगले पेज पर है। चलिए देखते हैं, शुरुआत करते हैं। या क्वेश्चन नंबर छः यहाँ पर लिखा है बच्चों, ये प्रश्न नंबर छः है आपका। क्या लिखा है कि पाँच किलोग्राम के पिंड का भार होगा, है ना। तो देखिए क्या लिखा है, यम बराबर दे रखा है बच्चों पाँच के जी, है ना, और भार पूछा है, ये नहीं बता रहा है कहाँ पे भार होगा, तो जाहिर सी बात है वो कहाँ पर होगा, पृथ्वी पे बात कर रहा है। तो सूत्र होता है W बराबर एम इंटू जी, जी का मान आपका ओरिजिनल में 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, कुछ लोग इसे 10 भी रख देते हैं, सॉरी, ठीक है। तो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, तो आप मान रखेंगे यम की जगह पर 5 रखेंगे और जी की जगह पर 9.8 रखेंगे, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों तो आपका 49 आंसर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर जो होगा 49 न्यूटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, देखें तो ये लिखा है, देखो क्या है, एकांक आयतन का द्रव्यमान को क्या कहते हैं ना। तो द्रव्यमान यम ऊपर होगा और आयतन भी होगा। यम और भी जो होता है ये घनत्व का सूत्र होता है ऊपर। तो भी का मान यदि हम एक कर देंगे तो एकांक आयतन के द्रव्यमान को हम क्या कहेंगे? घनत्व कहेंगे। इसका आंसर हो जाएगा घनत्व। ठीक है बच्चों, तो अगला क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। ये देखिए, अंतराणविक आकर्षण बल प्रबलतम होता है ना। तो ठोस के जो कण होते हैं बच्चों एकदम पास पास होते हैं, द्रव के कण थोड़े दूर दूर और गैस के कण ठीक ठाक दूर पे होते हैं। ठीक है, तो इनके पास पास होने का वजह जो है वो क्या है? यही अंतराणविक आकर्षण बल है। तो हमारा जो आंसर होगा, ठोस के कणों के बीच में जो अंतराणविक आकर्षण बल होता है वो प्रबलतम होता है, सर्वाधिक होता है। ठीक, तो अगला आंसर देख लें। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर नौ। नौ में क्या लिखा है जी? देखो यहाँ पे लिखा है 300 केल्विन ताप का सेल्सियस में मान कितना होगा। तो हम लोग एक फॉर्मूला याद रखेंगे, के बराबर सी प्लस दो सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर है ना। तो जो मान दिया है, एक मान आप देंगे, जो दिया है उसे रखेंगे, दूसरा ऑटोमेटिक मिल जाएगा। तो केल्विन का मान यहाँ पे देखिए, के का मान दिया है, तो यहाँ पे आप 300 बराबर सी प्लस दो सौ तिहत्तर रखेंगे। इस दो सौ तिहत्तर को इस पक्ष में लाएंगे तो 300 में से दो सौ तिहत्तर को क्या करेंगे, घटा लेंगे, तो यही सेल्सियस में आंसर होगा। इस तरह से जो आंसर आएगा बच्चों वो 27 सेल्सियस आएगा, है ना। सी का मान 27 सेल्सियस। ठीक है, तो यहाँ पर जो आंसर होगा 27 सेल्सियस होगा, यहाँ पे ठोस वाला था। आगे देखें आंसर, प्रश्न नंबर लिखा है निम्न में से तत्व नहीं है। ठीक, तो देखिए बाबू याद रखना है हम लोगों को कि टोटल जो है तत्व जो है कुल 118 होते हैं ना। अब तक ये अक्टूबर चला है, अब तक 118 में से आपके स्कूल वाले टीचर आपके पीछे पड़ गए होंगे कि कम से कम 20 तत्व आपको याद रखने हैं। तो उस श्रेणी में 20 की श्रेणी में जितने भी नाम आते हैं वो सभी तत्व हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए तो ऑक्सीजन है, आठवें नंबर का तत्व है। यहाँ पर जस्ता, जस्ता को हम लोग जिंक कहते हैं, इसका सिंबल जिंक है, ये तीसवें नंबर का एलिमेंट है। और ये ब्रोमीन जिसका सिंबल है बी आर, पैंतीसवें नंबर का एलिमेंट है। तो ये तीनों आपके तत्व हैं। ये पे कागज़ है, कागज़ जो सेल्यूलोज के रेशों से बना होता है, हाँ वही सेल्यूलोज जिसका जो पादप यानी पौधों के जो कोशिकाएं होती हैं उनकी कोशिका भित्ति सेल्यूलोज की बनी होती है, उन्हीं रेशों से कागज़ का निर्माण किया जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये अगला क्वेश्चन देख लें हम। प्रश्न ग्यारहवां लिखा है यहाँ पर कि परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मानक क्या है। तो देखो बच्चों कार्बन बारह इसका आंसर होगा। आ, किसी भी ए ए टी एम इसको बोलते हैं ना, A M U, sorry A M U बोलते हैं, A M U atomic mass unit है ना। तो ये एक आ, मास को रिप्रेजेंट करने का, कौन से चीज़ को, मास को रिप्रेजेंट करने का एक ये यूनिट है, एक ये यूनिट है। हाँ एक आप आ, सही सुन रहे हो, मास को ही, मास को तो हम लोग केजी में रिप्रेजेंट करते हैं, तो फिर ये ए एम यू कहाँ से आ गया? तो केजी जो है एक बड़ा मात्रक है। हम बहुत छोटे छोटे पार्टिकल को, इलेक्ट्रॉन को, प्रोटॉन को, एकदम छोटी छोटी चीज़ों को हम ए एम यू में मेजरमेंट करते हैं, इसीलिए यहाँ पर जो मात्रक होगा हम ए एम you use करेंगे बच्चों, ठीक है।
ठीक है, अब आगे लिखा है बेटा कि नाभिक के चारों ओर निश्चित ऊर्जा वाली कक्षा को हम क्या कहते हैं ना? तो निश्चित ऊर्जा वाली कक्षा को हम लोग बच्चों ऊर्जा स्तर कहेंगे, है ना, एनर्जी लेवल कहेंगे। एनर्जी लेवल ये वर्ड जो है आगे की कक्षाओं में यूज किया जाता है। तो निश्चित निश्चित ऊर्जा वाली कक्षाओं को हम लोग क्या कहते हैं यहाँ पे, एनर्जी लेवल कहेंगे। ठीक, तो इसका आंसर जो होगा ऊर्जा स्तर। हाँ, यहाँ पे कार्बन बारह हो गया था, ऊपर वाले में कागज हुआ था, यहाँ पर ऊर्जा स्तर हो गया, है ना। ये प्रश्न नंबर तेरह देखें, क्वेश्चन नंबर तेरह में क्या लिखा है, दो आठ दो विन्यास वाले तत्व की संयोजकता क्या होती है ना। तो हम सबसे पहले कुछ बेसिक्स जान लें कि इसके टोटल इलेक्ट्रॉन अगर पता लगाएं तो दो आठ दो दस दो बारह, बारह इलेक्ट्रॉन है। इसका मतलब है ये इसका परमाणु क्रमांक जो है बारह, बारहवें नंबर का तत्व जो होता है वो मैग्नीशियम है ना बच्चों। तो संयोजकता के लिए आप वर्ड याद रखेंगे, संयोजकता में उसकी जो लास्ट वाला जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है जनरली वही उसकी संयोजकता होती है ना। यदि वो किससे, यदि वो चार या चार से कम हो तब, हाँ, यदि किसी तत्व का हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करें और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करने पर सबसे लास्ट में जो आता है वो यदि चार हो या चार से कम हो तो उसकी संयोजकता क्या होगी, वही होगी, सबसे बाहरी कक्षा का इलेक्ट्रॉन ही होंगे। तो यहाँ पर ये चार जो दो है वो दो चार से कम है तो इसकी संयोजकता जो होंगी वो कितना होंगे, दो होंगी। ठीक, तो आगे देखें बायोलॉजी का पोर्शन है, उपखंड ग आ गया है, देखते हैं ये कहाँ पे कैसे बनता है। तो प्रश्न नंबर दो यहाँ पे है चौदह और पंद्रह। ठीक है बच्चों, तो उनकी इकाई है, अध्याय का नाम तो क्या है भाई, उसे कोशिका ही करके बुलाती है बड़ा। तो देखें यहाँ पे ये प्रश्न है, हालांकि टाना थे वाल्डियर नाम दिया था ना, नामकरण ये है, कुछ लोग फोंटाना पे लगा दे तो अच्छी बात है। ठीक है, तो ये वाल्डियर केवल नामकरण किए थे, हक्सले है नहीं, इन्होंने खोज नहीं किया था। तो ये जो आंसर होगा यहाँ पर अगर फोंटाना लेते हैं टीचर, टीचर के ऊपर वेरी करेगा, लेकिन वाल्डियर जो है नामकरण किए हैं इसलिए ये फेमस है। तो आइए आगे देखते हैं, प्रश्न नंबर जो सोलह है वो किस तरह से प्रश्न दिया है। तो प्रश्न नंबर सोलह दिया है बच्चों, गाल्जी काय का उत्तल सतह कहलाता है। गाल्जी काय का उत्तल सतह क्या होता है बच्चों? देखो गाल्जी काय एक सतह का निर्माण करता है। ये जो उत्तल सतह है यहाँ पर चीज़ें आती हैं, वो जो पदार्थ होता है, कोशिकी पदार्थ होता है, यहाँ पर आता है, उस पदार्थों का ये गाल्जी बॉडी के पोर्शन द्वारा इसके कोशिकाओं, इसके जो अंगक हैं, पोर्शन है, इसके छोटे छोटे जो भाग होते हैं, वहाँ पर उस पदार्थों का क्या करते हैं, उसको पैकेजिंग का काम करते हैं, उसको पैकेज करेंगे और आगे बढ़ाने का काम करते हैं। तो कुल मिला जुला के यहाँ पे जो आंसर होगा बी वाला, निर्माणकारी सतह का निर्माण करते हैं। तो आगे ये है क्वेश्चन नंबर सत्रह जो दे रखा है बच्चों, समान उत्पत्ति और समान कार्यों को करने वाले कोशिकाओं, करने वाले कोशिकाओं के समूह को ना ऑप्शन दिया है, कोशिकाओं का समूह क्या कहलाता है? तो एक बात याद रखना, कोशिकाओं का जो समूह है ये ऊतक कहलाए न कहलाए, कोशिकाओं के समूह को कुछ लोग बता देते हैं ऊतक कहलाते हैं, नहीं बच्चों ऐसा कुछ भी नहीं है। तो जवाब में वे ऊतकों का वह, कोशिकाओं का वह समूह जो क्रिया और संरचना की दृष्टि से समान हो, क्या है डेफिनेशन ऊतक का सही डेफिनेशन है, कोशिकाओं का ऐसा समूह, कोशिकाओं का ऐसा समूह, वह समूह जो क्रिया यानी कार्य और उत्पत्ति या संरचना की दृष्टि से कैसा हो, एक समान हो, एक समान हो, उसे हम क्या कहेंगे, ऊतक कहेंगे। तो इस वाले प्रश्न का जो आंसर होगा वो ऊतक होगा। यहाँ पे निर्माणकारी सतह का निर्माण करता है, गाल्जी काय का उत्तल सतह। और अगला जो प्रश्न दे रखा है बच्चों कि प्रश्न नंबर अट्ठारह है, मृदोतक, है ना, प्रश्न अच्छे से दिख नहीं रहा है तो हम देखें, मृदुतक फिर बीच में स्पेस दे रखा है का प्रकार है, यानी जो मृदुतक है ये किस ऊतक का प्रकार है, भाग है। तो आंसर जो होगा बच्चों यहाँ पर, ये जो मृदुतक है ये सरल अस्थायी ऊतक या सरल ऊतक का भाग होता है, ठीक है। तो यदि हम आपको पूरा क्लासिफिकेशन बता दें प्लांट में, तो यदि हम थोड़ा सा ऊतक के बारे में बताएं आपको, तो देखिए ये ऊतक हैं, ऊतक दो तरह के ऊतक को बात होती है, फिर है ना, ऊतक की दो बातें होती हैं, एक क्या है आपका पादप और एक जंतु, है ना, प्लांट, पादप और जंतु, ठीक है बच्चों। तो पादप ऊतक दो तरह के होते हैं, है ना, कौन कौन से होते हैं, एक होता है विभाज्योतक ऊतक, विभाज्योतक, और दूसरा होता है अस्थायी ऊतक, ठीक है। विभाज्योतक ऊतक जिसमें विभाजन की क्षमता बची रहे, स्थायी ऊतक जिसमें विभाजन की क्षमता या तो कम हो जाए या तो बंद हो जाए। तो विभाज्योतक में तीन होते हैं बच्चों, तीन है ना, कौन कौन सा, शीर्षस्थ, पार्श्व, अंतर्वेशी। और अस्थायी में दो तरह के होते हैं ना, कौन कौन से होते हैं, सरल अस्थायी ऊतक और जटिल अस्थायी ऊतक, ठीक है। सरल अस्थायी ऊतक कौन से ऊतक होते हैं, ऐसे अस्थायी ऊतक जिसमें विभाजन की क्षमता थोड़ी मोड़ी बची रहती है उसे हम सरल अस्थायी। जटिल अस्थायी ऊतक उसमें जिसमें विभाजन की क्षमता लगभग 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 समाप्त हो जाए उसे हम जटिल अस्थायी ऊतक। जटिल में फिर दो प्रकार के होते हैं बच्चों, कौन कौन सा, दारू यानी जिसे हम जाइलम कहते हैं, और फ्लोएम यानी पोषवाह, ठीक है। तो ये दो, तो दारू में भी चार पांच ठो नाम है, इसके फ्लोएम के भी चार पांच ठो नाम है। तो सरल अस्थायी ऊतक बच्चों तीन ठो होते हैं, उसमें होता है कौन कौन सा होता है, अगर हम बात करें सरल अस्थायी ऊतक में तो कहाँ पर है ये, सरल अस्थायी ऊतक में तीन ठो होते हैं, कौन कौन सा होता है, एक होता है मृदोतक, मृदोतक, और दूसरा होता है स्थूल कोणोतक, स्थूल कोणोतक, और तीसरा होता है दृढ़ोतक, दृढ़ोतक, ठीक है बच्चों। तो मृदोतक जिसे हम अंग्रेजी में पैरेन्काइमा, इसको कोलेंकाइमा, इसको स्क्लेरेन्काइमा कहते हैं ना। तो यहाँ पर जो आंसर होगा ये मृदोतक, ये किसका है, सरल अस्थायी ऊतक का ये भाग है, ठीक। आइए आगे देखें, जीवित एवं यांत्रिक ऊतक है, फिर वही सरल ऊतक, सरल के ये तीन भाग दिखा रखा है यहाँ पे, मृदुतक, स्थूल कोणोतक और ये दृढ़ोतक, है ना बच्चों। तो ध्यान रखिएगा, मृदुतक जो होता है ये जीवित होता है और स्थूल कोणोतक ये दोनों जीवित होते हैं, बट ये है मृत कोशिकाओं से बना होता है। तो मृदुतक जो जीवित तो है परंतु ये फूड स्टोरेज का काम करता है, भोजन बनाने का काम करता है, ठीक है। ये कुल मिला जुला के एनर्जी को स्टोर करने का काम करता है। स्थूल कोणोतक जो होता है बच्चों, ये जल का संवहन या जल का संचरण करता है, संवहन नहीं, जल का संचरण, इसमें वाटर एब्जॉर्ब किया जाता है। साथ ही साथ ये फ्लेक्सिबिलिटी, पौधों में रिजिडिता, दृढ़ता या फ्लेक्सिबिलिटी बनाने का काम करता है। तो इस वाले प्रश्न का जो आंसर होगा स्थूल कोणोतक होगा और यहाँ पर ये सरल था। ठीक, लास्ट प्रश्न है जो बीसवां प्रश्न दे रखा है बच्चों, ये लिखा है निम्न में से किसकी कोशिका भित्ति छिद्रित होती है। देखिए छिद्रित मतलब होता है उसमें पोर्स पाए जाते हैं, छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं जो आर पार चीज़ों को, मटेरियल को आर पार क्या कर सकता है, वो आने जाने देता है ना। तो जितने भी ट्रांसफ़र करने वाली चीज़ें होती है, वाहिनी, वाहिकाएँ, सहायक कोशिकाएँ, ये जो भी चीज़ें हैं ये जाइलम फ्लोएम यह नहीं पाए जाते हैं। तो जो रेशे होते हैं बच्चों, ये रेशे आंसर सही होगा। इस तरह से आपके ये बीस प्रश्न हैं जिनका आंसर आप लोग सही सही लगाए होंगे, उम्मीद है। ठीक है, आगे ये प्रश्न दे रखा है औसत चाल औसत वेग, ये वर्णनात्मक प्रश्न है जिसमें लिखना जाता है। यहाँ पे पृथ्वी तल से ऊंचाई पर जाने पर जी का मान है ना, जी जी में संबंध क्या होता है, ऊँट के पैर भारी होता है फिर भी ऊँट मनुष्य की तुलना में तेजी से दौड़ता है। तो ये सब दीर्घात्मक प्रश्न या वर्णनात्मक हैं जिसमें लिखना पड़ता है, ढेर सारे लिखने पड़ते हैं। तो जब कभी हम इस तरह से लिखने वाला वीडियो बनाएंगे, बहुत बड़ा बड़ा होता है इसमें, तो फिर हम उसमें आपको चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगे। यदि आपको ज़रूरत है तो प्लीज़ आप हमें बताएं कि हम नाइन्थ के सभी चीज़ों को आपको बता पाएँ। फिलहाल में अभी ज़्यादा दिन तक आपके ऑप्शनल प्रश्न के सवाल जवाब चलेंगे, जिसमें आप क्या करेंगे, आप इसे देख करके तैयार।